Hi friends, welcome to Manshi Rasoi Queen. आज मैं आप सबके लिए सिंपल और स्वादिष्ट बहुत ही आसान सब्जी रेसिपी लेकर आई हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर अरबी लिया है और अरबी को अच्छे से छील कर गर्म पानी में उबालने के लिए रख दिया है। ये 10 मिनट में उबल कर तैयार हो जाएगा। और ये देखिए हमारी अरबी जो है अच्छे से उबल गई है। इसको अच्छे से उबालने के बाद जो है थोड़ा बहुत छिलका जो रह गया इसको निकाल देना है और इसको छोटे छोटे पीसेस में काट देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर काटा है, आपने देखा ही है। तो ये लिया है थोड़ा सा पालक, और पालक जो है हमें थोड़ा सा लेना है, पालक का मात्रा ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये बड़ा साइज का एक टमाटर लिया है, इसको मैंने चॉप करके काट लिया है। और ये है कच्चा केरी और दो से तीन हरी मिर्ची ले लिया है। तो कच्चा केरी ज़रूर ले, बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है इसकी। पैन में मैंने यहाँ पर तेल ले लिया है। तेल अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर इस सब्ज़ी में ना तेल थोड़ा सा ज़्यादा हो तभी अच्छा लगता है खाने में। तो तेल मैंने यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ले लिया है, कम से कम चार से पाँच चम्मच मैंने तेल ले लिया है। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीबन जीरा और आधा चम्मच के करीबन हम इसमें डाल देंगे अजवाइन। तो अजवाइन भी इस पर ज़रूर डालें, अजवाइन से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। अभी हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो जैसे ही अजवाइन और जीरा चटकने लगे तभी हमें टमाटर डालना है। तो टमाटर को थोड़ा सा नरम होने देते हैं। जैसे ही टमाटर नरम हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे कच्चा केरी और हरी मिर्ची। तो ये देखिए मैंने कच्चा केरी और हरी मिर्ची डाल दिया है। बहुत ही स्वादिष्ट आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लाइक और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए ये जैसे ही ऊपर तेल आने लगे ना तभी हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा सा डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो मसाला आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो मसाला मैं यहाँ पर आधा चम्मच आधा चम्मच के करीबन यूज़ कर रही हूँ। अभी हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर भी मैंने आधा चम्मच के करीबन यूज़ किया है। तो इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करना है और नॉर्मल जो मिर्ची पाउडर यूज़ करते हैं वो भी डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे। सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेना है और जैसे इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे इसमें पानी डाल देंगे, जिससे कि हमारे मसाले जो है ये जलेगा नहीं। और जैसे पानी डालेंगे ना कुछ ही देर में आप देखेंगे ये टमाटर और कच्चा कैरी की जो मसाले हैं ना ये बहुत ही अच्छे से बढ़िया से तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना दिखने में। तो ये देखिए ये इसमें ना अभी तेल ऊपर आने लगेगा, देखेंगे आप। तो ये देखिए ये तेल ऊपर आने लगा है ना। अभी हम इसमें डाल देंगे अपना अरबी और इसको अच्छे से जो है मिक्स कर लेंगे। तो ये रेसिपी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, चार पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि बेल आइकन दबाने से आपके पास जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन जाएगा। अभी हमने इसमें डाल दिया है आधा चम्मच के करीबन सौंफ।
इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सौंफ डालने के बाद में। और ये देखिए कितना बढ़िया से ये मिक्स हो गया है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ स्वाद अनुसार नमक आप अपने हिसाब से ही डालें। तो नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे थोड़ा सा मिक्स हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे अपना पालक। पालक डालने के बाद में इसको मिक्स करेंगे और लीड लगा देंगे। तो ये बहुत बढ़िया से चार पाँच मिनट के अंदर हमारी सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है ना, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए हमारी सब्जी बनकर तैयार हो गया है। और इसको मैंने दो मिनट के लिए बस लीड लगाया था और गैस को हाई फ्लेम में किया था। अभी हम अभी हम इसके ऊपर किचन किंग मसाला डालेंगे, मिक्स करेंगे। एक मिनट के बाद हम इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारी अरबी और पालक की सब्जी बनकर तैयार हो गई है और इसको जो है हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये सब्जी दिखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट और टेस्टी है। तो इसके ऊपर जो है अभी हम नींबू का रस डाल देंगे, इससे और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी खाने में। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल में न्यू है ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया से हमारी पालक की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है, अरबी पालक की सब्ज़ी। तो मिलते हैं और एक रेसिपी में, तब तक के लिए thank you so much, bye.